अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह पाक खुश रखे, कामयाब करे आपको, ज़िंदगी सेहत दे। हाँ बेटा, हमारा टेंथ की फ़िज़िक्स का चैप्टर चल रहा है, ट्वेंटी चैप्टर, ठीक है। इस चैप्टर में हमने आपको रेडियो एक्टिविटी के बारे में बताया था, अल्फ़ा बीटा गामा रेजेस का बताया था, ठीक है। और ये थोड़ा हमने बैकग्राउंड, ये हमने आपको बताया था कि बैकग्राउंड रेडिएशन क्या है। अब हम इसे कंटिन्यू करते हैं जहाँ से कि हमने अपना ये सिलसिला छोड़ा था। हमने आपको बेटा यहाँ तक ये पढ़ा दिया था डिके होने का। इसके बाद है अब ये बहुत इम्पॉर्टेंट है और बच्चों को ये समझ नहीं आता है कि हाफ लाइफ, तो हाफ लाइफ सबसे पहले तो ये कि हाफ लाइफ ऐसे क्या परेशानी है, क्या मुसीबत है कि कोई हाफ लाइफ के ऊपर अपना गुजारा कर रहा है और फुल लाइफ जो है उसको छोड़ के हाफ लाइफ पर जा रहा है, क्या प्रॉब्लम है कि वो हाफ लाइफ कर रहा है जी। उसके लिए आप देखिए हाफ लाइफ्स क्यों होती हैं, क्योंकि हमने आपको बता रखा है, हम दोबारा रिपीट कर रहे हैं कि ये अगर हम न्यूक्लियस बनाते हैं, न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन हैं। जब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की तादाद बराबर होगी तो क्या है, दोनों में एनर्जी होगी एक जैसी और एक एक जैसा पेयर बन जाएगा, प्रोटॉन न्यूट्रॉन का एक एक पेयर बन जाएगा। लेकिन जब ये डिफरेंस बहुत बड़ा आ जाएगा तो उसमें रेडियो एक्टिविटी का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। डिफरेंस बड़ा क्यों, इसलिए कि हम आपको बेसिक बात बताएं जो हम आपको बता चुके हैं पहले, कि अब डीके होने का इसका काम है कि क्या ज़रूरत है कि क्यों इसको मरना पड़ रहा है, क्यों ये डीके हो रहा है। देखें यहाँ पर ये इनका कॉपरेट होता है कि यहाँ कार्बन फोर्टीन है जो नाइट्रोजन बन रहा है, कब, जब न्यूट्रॉन प्रोटॉन बन रहा है, सेवन सेवन हो गया, सिक्स प्रोटॉन एट न्यूट्रॉन, या सेवन सेवन, जब न्यूट्रॉन प्रोटॉन बन जाएगा। और ऐसा भी आएगा कि दोनों एक दूसरे के साथ कंप्रोमाइज़ से चलते हैं कि यहाँ पर देखिए आप, वहाँ न्यूट्रॉन प्रोटॉन बना था और यहाँ देखिए प्रोटॉन ज़्यादा तो प्रोटॉन न्यूट्रॉन बन के ख़ुद को इक्वल कर लेंगे। लेकिन यह है कि स्टेबल करने की कोशिश करेंगे, उसके रिज़ल्ट में अल्फ़ा रे वो होगी जो अल्फ़ा एमिट करेगी, बीटा रे वो होगी जो बीटा एमिट करेगी। ये रे नहीं होंगे, इसे कहा रे जाता है, लेकिन ये क्या alpha particle and beta particle है। अब हाफ लाइफ का भी कुछ इनके साथ ऐसा ही कंसर्न है, ठीक है। हाफ लाइफ मीन्स क्या है, हाफ लाइफ क्यों इनकी हाफ लाइफ है, इसलिए हाफ लाइफ है क्योंकि इनमें स्टेबिलिटी नहीं है। ये खुद को स्टेबल करने के लिए जो है कोशिश करते रहते हैं, जिसकी वजह से ये टूट जाते हैं। मीन्स क्या है, इनका न्यूक्लियस जो है वो एनर्जी को इक्वल करने की कोशिश करता रहता है, बहुत ज़्यादा एनर्जी हो जाती है तो ये उसको एमिट करते हैं और ख़ुद को मेंटेन करने की कोशिश करते हैं। देखिए हाफ लाइफ मीन्स क्या, टाइम।
टाइम को जब हम हाफ लगा देंगे हाफ लाइफ है, या क्या है, आपने ऐसा लिखा और ये हाफ लगा दिया, ठीक है। इसका सिंबल ये है हमारे पास। मीन्स इसका क्या है कि reduce to half life, reduce to half life, half उनकी लाइफ हो जाएगी। वो लाइफ कितने भी सालों की हो सकती है, महीनों की हो सकती है, दिनों की, सेकंडों की या सदियों की हो सकती है, ठीक है। वो हाफ लाइफ है। जैसा कि हमें नहीं मालूम कि हम पैदा तो हो गए, हमें कब मरना है, तो इसी तरह इनको मालूम नहीं है कि कब मरना है, ठीक है। हाफ लाइफ मीन्स ये है, वो लाइफ कितने भी सालों की हो सकती है। अभी वो हम आपको आगे चल के यहाँ बता रहे हैं, इन्होंने खुद यहाँ आपको बता रखा है कि हाफ लाइफ में क्या है। जी यहाँ पर देखिए क्या है, half life radioactive decay process is random, ठीक है। ये यानी कि रैंडम है, मीन टेढ़ा मेढ़ा है, रैंडम है, कोई ऐसा कांस्टेंट नहीं है। Rate of radioactive decay is proportional, ये प्रोपोर्शनल होगा किसके, number of unstable nuclei present, यानी अनस्टेबल न्यूक्लियाई होते हैं इसमें, जिसकी वजह से ऐसा होता है। अनस्टेबल होंगे और वो खुद को स्टेबल करने की कोशिश करेंगे, means unstable atoms undergoes radioactive decay and want to stable atom, stable होने के लिए वो ये सारी कोशिश करेंगे, ठीक है, स्टेबल होने के लिए। और उसके लिए क्या आएगा बीच में, टाइम। जब आप हाफ लाइफ मालूम करेंगे तो उसमें टी आएगा लाजमी, टाइम जो है उसका फैक्टर बहुत बड़ा है, ठीक है बेटा। इसमें अब क्या है, अब यहाँ आपको बताया कि डीके प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, कांस्टेंट क्या है, and the unstable radioactive nuclei degenerate, जो अनस्टेबल होगा यानी प्रोटॉन न्यूट्रॉन इक्वल नहीं होंगे, वो डीजेनरेट हो जाएगा, खुद को ख़त्म कर देगा स्टेबल बनने की कोशिश में, जैसा कि यहाँ हम आपको समझा चुके। कार्बन था, बोरोन बन गया, पीछे कार्बन हमने देखा वहाँ नाइट्रोजन बन गया, उसने खुद को ख़त्म कर दिया। क्या किसी सूरत में स्टेबल हो जाऊँ, बिल्कुल ऐसे ही क्या है, यानी यहाँ खुद को स्टेबल करने के लिए देखें कितनी कोशिश हो रही है। एलिमेंट से हम सीखते हैं, एलिमेंट से आप सीखिए, आप भी खुद को स्टेबल करें। स्टेबल करने के लिए कुर्बानी देनी पड़ती है, अपने टाइम की कुर्बानी दे, पढ़ा करें, मेहनत करें, तो तब आप स्टेबल होंगे, अपने पैरों पर खड़े होंगे और कुछ ना कुछ बन जाएंगे, ठीक है। उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है। अब यहाँ पर क्या है, इसमें हाफ लाइफ क्या होता है, an element is the time, time of an element it take for half material, यानी क्या करेगा वो अपने मटेरियल को हाफ कर लेगा, एंड स्टार्टेड टू डीके, और मरना शुरू कर देगा, डीके हो जाएगा, ठीक है, डीके होगा। और उसकी ट्राई क्या होगा कि मैं किसी तरीके से, बेशक मैं हाफ हो जाऊं, लेकिन यह है कि मैं अपने आप को स्टेबल कर लूँ, वो अपना आधा हिस्सा छोड़ देता है। अब यहाँ आगे आपको बताया है, इसको आपने समझना है कि किस तरीके से हाफ लाइफ होगी। देखिए इसमें उन्होंने कहा है कि यहाँ से the life span of the unstable nuclei is indefinite and the challenging to measure, वो चैलेंजिंग होता है, मेयर नहीं किया जा सकता। यानी क्या है, we can think of about decay rate by another term half life. क्या हम डीके रेट को मालूम कर सकेंगे कि डीके रेट इसका क्या है, डीके क्या रेट होगा। यहाँ देखिए आपको क्या पता है, the half life of the radioactive isotope is the time taken from half of the nuclei present, half degenerate हो गया, हाफ प्रेजेंट है, in any given sample to decay. जब गिवन सैंपल डीके हुआ तो हाफ जो है वो ख़त्म हो गया और हाफ बाकी है। उन्होंने यहाँ आपको एग्जाम्पल दिया आयोडीन 131, ठीक है, ये आयोडीन क्या है, ये इसका आइसोटोप है, रेडियो एक्टिव आइसोटोप है। And the iodine 131 has an 8 day half life, 8 दिन की उसकी हाफ लाइफ है। 8 डे में वो हाफ डीके हो जाएगा, means that half converted to other element. Decay होने का मतलब है कि हाफ कन्वर्ट हो जाएगा अदर एलिमेंट में। जिस तरह आपने देखा कि कार्बन नाइट्रोजन में चेंज हो गया और फिर कार्बन बोरोन में चेंज हो गया, इस तरह ये क्या करेगा, अदर एलिमेंट में चेंज हो जाएगा विद इन 8 डेज, 8 दिन के अंदर अंदर। Half of remaining iodine, half पीछे रह गया अभी, will decay in the next 8 day, वो अगले 8 दिनों में वो भी डीके हो जाएगा, लीविंग 8 ओनली 1/4। अब क्या है, 1/4 इसका रिमेनिंग होगा। अब यहाँ देखें क्या है, उन्होंने यहाँ आपको बताया है कि ओरिजिनल अमाउंट ऑफ, ये उन्होंने आपको एग्जाम्पल दिए radium and so on, decay process continue, radium का बताया, ठीक है, रेडियो एक्टिव है ये। ये देखें रेड जितने भी हैं सारे ये पेरेंट हैं, ये देखें पेरेंट ख़त्म हो गए, डॉटर इसमें आ गए, ये ग्रे डॉटर हैं, ठीक है, रेड पेरेंट हैं। यहाँ देखिए अभी भी पेरेंट बाकी है और डॉटर ज़्यादा हो गए, यानी ये टाइम के साथ साथ डीके होता जा रहा है, टाइम इंक्रीज होता जा रहा है और ये डीके होता जा रहा है, ठीक है। डीके का आपने अभी यहाँ हम आपको बता रहे हैं, उन्होंने आपको टेबल दिया हुआ है। Every radioactive element has the characteristic half life, हर एक रेडियो एक्टिव का हाफ लाइफ है। और रेडियो एक्टिव कौन सा है, जिसका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन एक दूसरे से मेंटेन नहीं है, दोनों इक्वल नहीं है, बहुत बड़ा डिफरेंस है। प्रोटॉन जो है उसमें क्या होगा, खुद को मेंटेन करने के लिए कभी प्रोटॉन, अ, न्यूट्रॉन बन जाएगा और कभी न्यूट्रॉन प्रोटॉन बन जाएगा। अभी हमने पीछे आपको एग्जाम्पल दिखाई है जी। तो यहाँ इन्होंने ये कहा कि half life of some radioactive isotopes शॉर्ट लाइफ वो कह रहे हैं गिवन बिलो, ठीक है, शॉर्ट लाइफ्स भी हैं एंड लॉन्ग लाइफ्स भी हैं। आप ये देखें शॉर्ट लाइफ कितना शॉर्ट है, इतना शॉर्ट है कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू सेकेंड में वो ख़त्म हो रहा है, डीके हो रहा है और हाफ बच जाएगा। ये क्या है फिफ्टी टू सेकेंड में डीके हो रहा है, ये ट्वेंटी फाइव मिनट्स में हो रहा है, ये डेज डेज, ये देखें यहाँ ईयर्स में आ गया, कोबाल्ट five point two seven years में हो रहा है और स्ट्रॉन्शियम है ट्वेंटी एट ईयर्स में हो रहा है और रेडियम देखे क्या है सोलह, यानी हमारे पास क्या हो गया एक हज़ार छः सौ दो, one thousand six hundred two years, यानी इस वक्त तक तो कोई भी नहीं जिएगा ना, हम कोई हज़ारों साल की ज़िंदगी पाए हैं नहीं। यहाँ देखिए CarbondecayNitrogenBoronNutronconvertintoprotonprotonconvertintonutron five thousand seven hundred thirty years में हाफ लाइफ इसकी होगी, आधा जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा, half convert into other compound, लेकिन फिर पीछे हाफ बाकी रहेगा। इसके बाद देखिए आप प्लूटोनियम, ये देखें इसको कितना दे रखा है, इतने ईयर्स है, ये इतने हैं, और ये देखें एंड में क्या है five into ten power nine, means क्या है ये फिफ्टी करोड़, मीन्स क्या है five billion years, five billion years कोई नहीं जी सकेगा इस वक्त तक, ठीक है। मौत तो हर एक को आनी है, तो लेकिन इतने सालों में कौन इसको देखेगा, यानी इसका इतना है, ये बहुत ज़्यादा है, इसका Half Life का टाइम बहुत ज़्यादा है। अब यहाँ आपको बताया गया radioactive element is T half, time हो गया हाफ, टी हाफ, ये हमें न्यूमेरिकल में यूज़ करना है, इसलिए आप इसको गौर से समझें, इन्हें समझे बिना आपको न्यूमेरिकल नहीं आएंगे। The number of the nuclei half at end, end में क्या होगा, नंबर ऑफ न्यूक्लियाई हाफ हो जाएंगे। आफ्टर अ टाइम, टाइम गुजरने के बाद टू टी हाफ, देखिए डबल हाफ हो गया। After the second half life period, half life period हो जाएगा। फिर भी क्या होगा, the number of remaining nuclei पीछे रह जाएंगे। ये दो मरतबा हाफ हो गया, two time half, half into half, two two time, two two ज़ा फोर, ये बन गया, ठीक है। After time of the third half life, तीसरी थर्ड टाइम, थर्ड टाइम क्या होगा, थर्ड टाइम ऐसा आ जाएगा, टी हाफ ही यूज़ करेंगे और ये थ्री आ जाएगा। इसके बाद रिमेनिंग फिर भी पीछे बाकी है, रिमेनिंग न्यूक्लियाई लेफ्ट। अब जब लेफ्ट है तो क्या हो जाएगा, ये half one time, two time, three time, ये थ्री टाइम हो गया, वन ऑब्लिक एट हो गया। यानी कब तक ये आगे आपको वैल्यू बताते रहें, तो उन्होंने ये वाली बात कही है कि it means क्या होगा, एंड में आके यहाँ पर क्या आ जाएगा, पावर की जगह एंथ, एन, एंथ, ये देखिए एंथ, वन ऑब्लिक एंथ पावर हो गई, यानी कुछ भी हो सकती है।
बहुत ज़्यादा भी हो सकती है, सालों सदियों की भी हो सकती है। ठीक है बेटा। इसके बाद है इक्वेशन बिलो, उन्होंने आपको नीचे इक्वेशन भी दे रखी है, ये रही। यहाँ पर है the original amount of sample remain after certain interval of time, यानी कुछ भी टाइम गुजरने के बाद अगर आप Half Life किसी की पढ़ेंगे तो आप ये नहीं कहेंगे कि हो सकता है ये सारा ही फिनिश हो गया हो, ऐसा नहीं होगा, पहले उसकी Half Life होगी। तो उन्होंने कहा the remaining amount of sample, sample की अमाउंट के लिए क्या आएगा, one oblique two N into the original amount of sample where N is the half life. Half life मालूम करने के लिए जो हम फार्मूला अप्लाई करेंगे उसमें हम एन लगाएंगे। हम ये न्यूमेरिकल तक पहुंचते हैं, ठीक है, पहले आपको ये समझा दें फिर न्यूमेरिकल करेंगे। अब ये रेडियो एक्टिविटी, रेडियो एक्टिविटी आप जानते हैं और आप पढ़ चुके हैं, पीछे हमने आपको इससे प्रीवियस वीडियो में सारा बताया था, लेकिन उन्होंने ये फिर दोबारा से टॉपिक दे दिया, determine the half life of the sampling radioactive element. अब यहाँ वो कह रहे हैं कैसे मालूम की जाएगी इसकी, ठीक है, चेंज ओवर टाइम, वक्त के गुजरने के साथ साथ कैसे Half Life मालूम की जाती है, उसके लिए इन्होंने यहाँ पर आपको एक ग्राफ दिया है। लेकिन ग्राफ के ऊपर यहाँ देखिए उन्होंने आपको यहाँ समझा रखा है, इसे गौर से समझें। आयोडीन 131 रेडियो एक्टिव आइसोटोप है, अंडरगोज डीके, डीके होगा तो आप जानते हैं कि हाफ हो जाएगा। इसके बाद क्या Half Life होगी, particle emission into the xenon, क्या बनेगा, ये जीनॉन जो है 131 बन जाएगा, यानी आयोडीन जीनॉन में चेंज हो गया। इसके बाद ग्राफ का उन्होंने जिक्र किया, आफ्टर एट डेज, आठ दिन के बाद क्या हो जाएगा, जब वो गुजर गए तो सैंपल क्या हो जाएगा, इसमें हाफ अभी सैंपल बाकी है आयोडीन का, तो यहाँ है the sample will now be fifty percent iodine, one thirty one अभी भी फिफ्टी परसेंट बाकी है। फिर वो कह रहे हैं आफ्टर नेक्स्ट एट डेज, और मज़ीद आठ दिन के बाद क्या हो गया, ये मज़ीद जो है वो क्या हो गया, उसमें डीके हो गया, यानी Half Life उसने गुजार ली दोबारा से। सैंपल will be twenty five percent अब रह गया है, लेकिन हाफ इसकी Half Life ख़त्म नहीं हुई है, क्योंकि वो कितना भी अपनी Half Life के बाद चाहे कि मैं मेंटेन हो जाऊं, लेकिन वो मेंटेन नहीं हो पा रहा, इसीलिए रेडियो एक्टिविटी का प्रोसेस कंटिन्यू रहता है। ट्वेंटी फाइव परसेंट रह गया, देखिए पहले हंड्रेड था, फिर देखिए फिफ्टी था, अब ट्वेंटी फाइव रह गया। This decay continue, decay continue रहेगा। Iodine one three one has completely decay, जब तक वो कम्प्लीटली डीके होके कोई नया एलिमेंट नहीं बनाता, ये प्रोसेस चलता रहेगा। ठीक है बेटा।
अभी हमें क्या पढ़ना है इसमें, ये है radioactive dating. Dating means क्या है, इससे एज मालूम की जाएगी। हज़ारों साल पुरानी चीज़ें, लाखों साल पुरानी चीज़ें, क्या मिलियन बिलियन ईयर्स अगो जो है उनकी भी एज मालूम की जा सकती है रेडियो एक्टिव डेटिंग से। Radioactive dating is a process by which the approximate age of an object is determined, यानी किसी भी ऑब्जेक्ट की डेट मालूम की जा सकती है। इसी तरह से इन्होंने जो आप घूमने जाते हैं सिंधियालॉजी, इधर उधर कहीं भी जहां आप जा रहे हैं, जहां हमारे पास एंशंट जो है सब्सटेंस रखी होती हैं, ऑब्जेक्ट्स रखे होते हैं, उनके ऊपर एज लिखी होती है, इतने हज़ार साल पुराना, इतने हज़ार साल, वो कहाँ से मालूम किया जाता है? वो रेडियो एक्टिव डेटिंग के ज़रिए मालूम किया जाता है। ये प्रोसेस है जिसके ज़रिए वो मालूम कर सकते हैं कि किसी भी एलिमेंट की या किसी भी ऑब्जेक्ट की एज क्या है। तो ये मालूम करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर आप देखिए साइड में आपको ये दिया हुआ है, आप इसको भी पढ़ लीजिएगा। रेडियो एक्टिविटी डीके करने का सबसे पहले किसने मालूम किया था, यहाँ देखें ये रहा, ये लिखा है, यूनिट है इसका, ये यूनिट इंटरनेशनल एसआई यूनिट क्या है इसमें, बेक्यूरल बी क्यू, ठीक है, एग्जैक्टली ये क्या है, इन्होंने एग्जैक्टली इसका यूनिट मालूम किसने किया, वन डिसइंटीग्रेशन पर सेकंड, ये बेक्यूलर ने मालूम किया था। इसका हम अभी आपको आगे बताते हैं। अच्छा जी, इसके बाद यहाँ क्या बताया आपको, देखें यहाँ पर डेटिंग के बाद आपको बताया कि रेडियो आइसोटोप कार्बन 14, ये बड़े काम की बात है, बड़े गौर से सुनिएगा, ये हम में पाया जाता है। देखिए हमारी बॉडी में कार्बन वन फोर जो है वो फाउंड होगा, स्मॉल अमाउंट इन एटमॉस्फेयर है। Measure the age of the organic material, living plant and animal use carbon dioxide become slightly radioactive. ठीक है, हमारी बॉडी में हम जो कार्बन डाइऑक्साइड हम यूज़ करते हैं, प्लांट लेते हैं और हम उसको क्या करते हैं, एक्सहेल करते हैं, यानी हम सांस लेने में उसे एक्सपायरेशन करते हैं, एक्सपायर करते हैं, बाहर निकालते हैं, तो वो क्या स्लाइटली रेडियो एक्टिव है वो, ठीक है, रेडियो एक्टिव है, लेकिन बिल्कुल स्लाइटली हमारे ऊपर वो कोई ऐसा इफेक्ट नहीं डाल रही। अब यहाँ आप देखिए गौर से, while an organism is alive, जो एक जिंदा ऑर्गेनिज्म है, the amount of carbon one four means the carbon isotopes remains constant. हमारी बॉडी में, हम में, प्लांट में, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में कार्बन 14 का आइसोटोप्स है। आइसोटोप, क्योंकि आप जानते हैं कार्बन क्या है, कार्बन का आपको पहले मालूम होना चाहिए कि कार्बन हमारे पास क्या होता है। कार्बन, ये देखें, ये रहा कार्बन। अगर हम यहाँ बनाते हैं कार्बन को तो आप कार्बन को याद रखेंगे। कार्बन में प्रोटॉन कितने होते हैं, 6 होते हैं। न्यूट्रॉन कितने होते हैं, 6 होते हैं। और यहाँ रिवॉल्व करते हैं, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, वो भी 6 होते हैं।
अब ये मास देखें कितना बना, सिक्स और सिक्स ट्वेल्व बना। ये इसका एटॉमिक मास है, ये कार्बन का एटॉमिक मास है, लेकिन ये कार्बन का आइसोटोप है जो हमारी बॉडी में पाया जाता है। तो हमारी बॉडी में ये कांस्टेंट रहेगा, ये कोई गड़बड़ नहीं करेगा, हमें हमारे लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा, लेकिन ये कांस्टेंट रहेगा, रिमेन कांस्टेंट। देखिए रिमेन कांस्टेंट हमेशा कांस्टेंट रहेगा। अब यहाँ बताया because fresh carbon fourteen enters, however when whenever the organism consume nutrient, जब भी कंज्यूम न्यूट्रेंट होंगे हमारी बॉडी में, यानी हमने खाना हजम किया, मेटाबॉलिज्म हुआ, फिर हम ऑक्सीजन अंदर लेकर गए, we inhale the oxygen, then this oxygen convert into carbon dioxide, it means release the amount of energy, this energy energy is utilize in our daily and vital functions. Now this here is the consume nutrient means the we have the carbon one four isotope, it is the carbon one four isotope. One four isotope हमारी बॉडी में पाया जाता है। ये आपको यहाँ पर एक चार्ट दिया हुआ है, फिगर दी हुई है, इस फिगर को आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा cycle of the radio carbon one four, radio carbon का साइकिल दिखा रखा है। आप देखें यहाँ पर ये बोन है, ये देखें सॉइल है, ये एक ट्री है, और ये हमारे पास क्या है, डेथ ऑफ the burial, यानी ये क्या है, इसके ये डेथ हो गई है ट्री की, ये भी है। इन सब में देखें क्या है, कार्बन फोर्टीन, कार्बन फोर्टीन और बीटा डीके, यानी बीटा इसमें प्रोड्यूस हो रहा है, बीटा बीटा पार्टिकल, ठीक है, बीटा पार्टिकल। इसके बाद है, अब यहाँ पर आपको बताया गया, देखिए जब हम डेड हो जाएंगे, प्लांट एनिमल जो डेड हो चुके हैं, और इससे पहले भी दुनिया का दस्तूर है, परवरदिगार ने बनाया है कि जो पैदा हुआ है उसने मरना है। तो जब मरेंगे तो हमारी बॉडी कैसे कंज्यूम होना शुरू हो जाएगी, प्लांट की बॉडी कैसे कंज्यूम होगी, ये देखिए बताया, when an animal die, जब कोई एनिमल मर गया, no more carbon is absorbed, तो वो कार्बन एब्जॉर्ब नहीं करेगा। And radio carbon one fourteen present inside the animal, अब वो रेडियो कार्बन जो हमारी बॉडी में मौजूद है, यानी जो पर्सन या प्लांट कोई डेथ कर जाएगा तो यकीनन उसके बॉडी में जो है कार्बन मौजूद होगा। हमारी बॉडी में भी हमने जब ऑक्सीजन लिया होगा तो यकीनन अंदर कार्बन डाइऑक्साइड बना होगा। डीऑक्सीजनेटेड एंड ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, तो डीऑक्सीजनेटेड डेथ के बाद भी बॉडी में ज़ाहिर है हाफ तो होगा ना मौजूद, तो वहाँ पर क्या है, कार्बन फोर्टीन मौजूद है। लेकिन ये आपको क्या बताया जा रहा है कि अब कांस्टेंट नहीं रहेगा कार्बन, कार्बन फोर्टीन डेथ के बाद कांस्टेंट नहीं रहेगा, बल्कि ये क्या हो जाएगा, ये अपना फंक्शन स्टार्ट कर देगा। और क्योंकि ये रेडियो एक्टिव आइसोटोप है, स्लाइटली रेडियो एक्टिव है, लेकिन यहाँ ये रेडियो एक्टिविटी अपना प्रोसेस शुरू कर देगा।
ये देखें, ये लिखा है inside the animal start the decaying of nitrogen fourteen. अब जब ये डीके हुआ, बॉडी में प्रोसेस स्टार्ट हुआ और डीके हुआ, तो ये देखेंगे पीछे आप पढ़ चुके हैं, उस टाइम पर यहाँ पर आपको बॉडी का नहीं बताया गया था तो हमने आपको नहीं बताया। ये देखें कार्बन फोर्टीन जब डीके हुआ तो ये नाइट्रोजन फोर्टीन बन गया। मीन्स क्या है इसमें, हमेशा आप ये बात याद रखें मास सेम रहेगा, फोर्टीन फोर्टीन, इसमें चेंज नहीं आएगा। लेकिन क्या होगा, some neutron convert into proton, इसमें एक न्यूट्रॉन प्रोटॉन बन गया तो क्या है ये सेवन प्रोटॉन हो गए, तो ऑटोमेटिक इसने इलेक्ट्रॉन भी बना लिया, तो ये क्या है हमारे पास, ये नाइट्रोजन बन गया, सेवन सेवन फोर्टीन, ये नाइट्रोजन बन गया। तो ये प्रोसेस फिर बॉडी में स्टार्ट हो जाएगा और इलेक्ट्रॉन यहाँ पर इमिट हो रही हैं, तो ये प्रोसेस हमारे पास क्या है, बीटा डीके है, नेगेटिव माइनस डीके, ठीक है, क्योंकि ये कौन सा डीके है जिसमें न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट हो रहा है, ये हम आपको पढ़ा चुके हैं, ठीक है बेटा। और इसके बाद देखिए हम आपको ये भी अभी दिखा चुके हैं और ये दोबारा हम आपके सामने जिक्र कर रहे हैं। यहाँ पर क्या है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन में चेंज हुआ और ये बोरोन बन गया, लेकिन वही टेन टेन रहेगा, टेन टेन, ठीक है, मास चेंज नहीं होगा। अच्छा जनाब जी, यहाँ पर देखें क्या हो गया। अब आप देखें जब कोई डेथ कर गया है एनिमल या प्लांट, when dead then क्या होगा, half life of carbon one four is the five thousand seven hundred and thirty years, पाँच हज़ार साल से भी ज़्यादा, पाँच हज़ार सात सौ तीस साल। तभी हमारी बॉडी की जो हार्ड बोन्स होती हैं वो हज़ारों साल पहले की भी अगर मिलेंगी तो वो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि कम्प्लीटली डैमेज हो गई। ज़ाहिर है वक्त के साथ आहिस्ता आहिस्ता डैमेज होंगी, क्योंकि उनमें कार्बन फोर्टीन नाइट्रोजन फोर्टीन में कन्वर्ट हो रहा है। Since the half life of carbon fourteen that's now archaeologist can estimate. अब आर्कियोलॉजिस्ट ने क्या अंदाज़ा लगाया है, the age of the remain by the computing activity carbon one four in the live and the dead animal. उन्होंने लाइव और डेड एनिमल में दोनों में उन्होंने कार्बन वन फोर को देखा कि कार्बन वन फोर किस तरह से उनमें मौजूद है, यानी कैसे वो डिके हो रहा है और कार्बन वन फोर कैसे नाइट्रोजन में चेंज हो रहा है। तो ये उन्होंने पूरी हिस्ट्री जो है वो देखी है। आपकी बुक में जितना है हम आपको उतना ही बताएंगे। इसके बाद बेटा देखें यहाँ पर ये रेडियो आइसोटोप्स, रेडियो आइसोटोप में आइसोटोप हमारे पास कौन-कौन से होंगे, यहाँ पर आपको क्या बताया, एक तो ये हाइड्रोजन बताया, प्रोटियम, ड्यूटीरियम, ट्रीटियम, ये आपको मालूम है, ठीक है, ये आपको बताया। और यहाँ आपको वही बात जो आपको बता चुके हैं कि अंडर गोज डीके स्पॉन्टेनियसली, यानी ऑटोमेटिक।
Naturally and emits radiation. Natural process है, एमिट रेडिएशन। और क्यों होता है? To dissipate excess energy. Dissipate निकालना है, एक्सेस एनर्जी है उसके पास, बहुत एनर्जी है उसके न्यूक्लियस में, वो मेंटेन नहीं कर पा रहा, उसने उसको खारिज करना है, तो क्या होगा, एनर्जी रिलीज करने की वजह से वो ऐसा करेगा। यहाँ देखिए आपको बता रखा है स्टेबल होने के लिए ये स्टेबल है, इसके ऊपर जो है न्यूट्रॉन इसमें डाला गया तो ये अनस्टेबल हो गया, लेकिन सल्फर क्या बन गया, फास्फोरस बन गया, और इसने क्या है प्रोटॉन रिलीज़ किया। प्रोटॉन रिलीज़ किया मीन्स क्या है, हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन के बाद आपको मालूम है पीछे आपने पढ़ा है कि हीलियम है, हीलियम अल्फ़ा पार्टिकल जो है कहा गया है, क्योंकि अल्फ़ा पार्टिकल में दो न्यूट्रॉन और दो प्रोटॉन होंगे तो वो हीलियम के बराबर है। ठीक है बेटा जी। इसके बाद हमारे पास क्या है, हमारे पास ये बताया गया है कि इंडस्ट्रीज़ में फील्ड में किस तरीके से यूज़ होता है और मीन्स मेडिकली कैसे यूज़ होगा। मेडिकली में हम आपको थोड़ा थोड़ा सा इसमें से बता देते हैं, लेकिन आपने इसको अच्छे से पढ़ना है और याद करना है। ठीक है, वीडियो बहुत बड़ी ना हो जाए ना, हमें इस बात का भी तो ख्याल रखना है। अच्छा जी, अब क्या है, रेडियो ट्रेसेस में क्या किया जाएगा। आप देखें जो बातें आप जानते हैं ह्यूमन बॉडी में, एनिमल में, प्लांट में क्या किया जाता है, इसे इंडस्ट्रीज़ में यूज़ किया जाएगा, एग्रीकल्चर में यूज़ किया जाएगा और कैसे किया जाता है। अ गामा एमिटेड, गामा एमिटेड होगी to check the thyroid function check होता है इससे। ठीक है, डिटेक्टर हैं ये, बहुत सारे ट्रेसेस इससे निकाले जाते हैं कि ज़मीन में जो चीज़ें पाई जाती हैं, थायराइड ग्लैंड्स को इससे देखा जाता है। इसके बाद क्या डायग्नोस किया जाता है, ब्रेन ट्यूमर डायग्नोस किया जाता है कि ब्रेन ट्यूमर है या नहीं। फिर है कि कैंसर जो है मैलिग्नेंट है या उसके बाद क्या है मेटास्टेटिक है, ये भी इसी से मालूम होता है। इंडस्ट्रीज़ में डिटेक्ट क्या किया जाता है, इसमें डिटेक्ट किया जाता है कि इसमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं और शॉर्ट लाइफ जो है रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस कौन कौन सी हैं, इंक्लूडिंग जो इवन ये कि ये किस में होगा, रेट चीज़ों का मालूम करने के लिए। रेट ये नहीं आप समझे कि उसकी प्राइस, कि उसमें कौन सी चीज़ कितनी है वेरियस मटेरियल का, जैसे कि इंक्लूडिंग लिक्विड्स हैं, पाउडर्स हैं, गैसेस हैं, और लोकेट द लीकेज, अगर कहीं लीकेज हो रही है गैसेस की वो भी मालूम करने के लिए, यूरिया के लिए तौर पर इसको इस्तेमाल किया जाता है। ये सब क्या है हमारे पास, ये सब यूज़ कहाँ होगा, ये रेडियो ट्रेसेस हैं जिनसे ये मालूमात की जाती है। ठीक है बेटा, मेडिकल ट्रीटमेंट में या डिजीज़ है सिंपली, ये यकीनन आप साइंस पढ़ते हो आप जानते होंगे क्या है, न्यूक्लियर मेडिसिन्स हैं। इसके बाद रेडियो आइसोटोप कहाँ यूज़ होगा, डिजीज़ में यूज़ होगा, कोबाल्ट सिक्सटी इसमें यूज़ होगा, स्ट्रांग उसमें गामा रे होती है, मैलिग्नेंट ट्यूमर होता है। ठीक है, मैलिग्नेंट और मेटास्टेटिक में क्या फ़र्क है, एक ऐसा ट्यूमर जो कैंसीरियस नहीं होता और एक ऐसा ट्यूमर जो कैंसर वाला है।
अच्छा जनाब जी, इसके बाद क्या testing of the cracks. Testing cracks का मतलब क्या है कि आप ये इस इन रेजिस को यूज़ किया जाता है, ये पेनिट्रेट कर जाती हैं बिल्कुल, कहाँ कंक्रीट के वॉल्स में भी पेनिट्रेट कर जाती हैं, कंक्रीट में, पहाड़ों में। ये कौन सी हैं? ये हमारे पास जो हमने आपको बताया रेडियो एक्टिव रेज हैं वो हैं जो इसमें पेनिट्रेट कर जाती हैं। ठीक है बेटा, इतना मेरा ख्याल है आपके लिए काफ़ी है और आपको हमने काफ़ी इसमें बातें बता दी हैं। चंद हम आपको बता देते हैं, इसमें यूनिट भी था, उस यूनिट का हम आपको बताते हैं। देखिए इसमें इस पेज पर हमने आपको यहाँ से ये बताया था, इसमें आप देख लें ये आपको क्या बताया, ये आपने becquerel, becquerel unit of intensity of radiation, ठीक है, ये रह गया था। उन्होंने क्या यहाँ बता रखा है आपको, वन न्यूक्लियस डीके डीजेनरेट यानी ख़त्म हो जाएगा पर सेकंड में, वन, वन बेक्यूरल कहलाएगा। बेक्यूरल क्या है, ये यूनिट किसने यानी ये किया था, हेनरी बेक्यूरल। ये हेनरी बेक्यूरल ने दरियाफ्त किया था और हेनरी बेक्यूरल को इस वजह से क्या है इसको अवार्ड मिला था, अवार्ड, ठीक है, और इसे फादर ऑफ रेडियो एक्टिव कहा गया है। हेनरी बेक्यूरल को फादर ऑफ रेडियो एक्टिव कहा गया है। रेडियो एक्टिव जो एलिमेंट है उनका फादर, क्योंकि इसने डिटेक्ट किया था। इसके बाद क्या सेवर्ट, सेवर्ट का भी यूनिट आपको बता रखा है। ये क्या है, रेडिएशन का यूनिट है, ये भी ये आपने याद रखना है। इसके अलावा यहाँ हम आपको बता देते हैं कि अगर बेक्यूलर जो है वो फादर है ना रेडियो एक्टिव का, तो इसी तरह से हमारे पास क्या है, पेरी क्यूरी और मैरी क्यूरी थे। मैरी क्यूरी क्या है, मैरी क्यूरी मदर है रेडियो एक्टिव की, ये फादर है। तो मैरी क्यूरी क्या है, इनके बाद आए थे, वो मदर है किसकी, रेडियो एक्टिव एलिमेंट की। और मैरी क्यूरी का के साथ उसका जोड़ीदार क्या है, पेरी क्यूरी। मैरी क्यूरी ने शायद रेडियम मेरा ख्याल है उसने जो है डिस्कवर किया था, और पेरी क्यूरी ने आपको याद रहेगा पी से उसका नाम, तो उसने पोलोनियम जो है वो डिस्कवर किया था। ठीक है बेटा, ये हमारे पास टॉपिक्स हुए। इन टॉपिक्स में अब हमने क्या करना है, इसके बाद हम ये देख लें, डिसाइड कर लें। अब ये fission and the fusion exams में आता है, ये हम आपको करवाएंगे नेक्स्ट। फिर हम देखते हैं, हम प्रॉब्लम्स की तरफ आते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला प्रॉब्लम्स भी हो जाएंगे और कोई मुश्किल नहीं है, जब आप पढ़ लेंगे तो आपको सब आसान लगेगा इंशाअल्लाह। बस आप मेहनत करें, मेहनत कभी रायगा नहीं जाती है बेटा। मेहनत आपने करनी है, समझना है अच्छे से, तभी आपको आ जाएगा, सारा आ जाएगा, कुछ भी मुश्किल नहीं होगा। ठीक है, अपना बहुत ख्याल रखिएगा मेरा बेटा, और आप इसको चैनल को सब्सक्राइब करें, शाबाश, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आपके पास सबसे पहले हमारा पहुंच जाएगी वीडियो, अपने आप पहुंच जाएगी, आपको ढूंढना भी नहीं पड़ेगी। हम छोटी-छोटी बातें जो अपलोड करते हैं आपके साइंस के हिसाब से, आपको कहीं तलाश नहीं करनी पड़ेगी, वो ऑटोमेटिक आपके पास पहुंच जाएंगी। ठीक है, ओके बेटा, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।